Hello friends, my name is Nalini and welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं Kesariya kheer. kheer की खास बात यह है कि कम सामग्री कम समय में गाढ़ी जायकेदार बनके तैयार होती है। आप इसे किसी पार्टी में एज अ डेजर्ट सर्व कर सकते हैं तो मेहमान खुश, या किसी पूजा में स्वादिष्ट भोग लगा करके भगवान को चढ़ा सकते हैं तो भगवान भी खुश। तो आइए देखते हैं हमने ये जायकेदार kheer कैसे बना, वो भी कम सामग्री में। इसके लिए लिया है मैंने तीन टेबल स्पून बासमती चावल। आप कोई भी चावल ले सकते हैं। अगर छोटा चावल ले रहे हैं जो कि कम फैलने वाला है तो आप चार से पाँच टेबल स्पून लें और थोड़ा सा पानी डालकर उसका एक महीन पेस्ट तैयार कर लें। इसके बाद मैंने थ्री टेबल स्पून मखाना और चार पाँच काजू लिया है। पानी में डाल करके इसका भी एक दरदरा या महीन पेस्ट बना लें। ये देखिए कुछ इस तरीके से तैयार होगा। ये देखिए ऐसा पेस्ट रेडी है। कढ़ाई में दूध डालें। मैं यहाँ एक लीटर दूध ले रही हूँ। दूध आप कोई भी ले सकते हैं, गाय का, भैंस का, और साथ ही टोन्ड भी हो सकता है और विदाउट मलाई वाला जो आता है वो भी आप ले सकते हैं। बस इसमें एक अच्छा सा बॉयल आने दें और जो हमने अभी राइस पेस्ट बनाया था उसको डालें। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। इसको लगातार चलाते भी रहें क्योंकि चावल नीचे की ओर पकड़ लेता है, तो ये एक ज़रूरी बात है, ध्यान रखें। अब डालेंगे हम इसमें केसर वाला दूध। केसर के कुछ थ्रेड मैंने गर्म दूध में, दो चम्मच दूध में भिगो के रख दिया था। उससे बहुत अच्छा कलर आएगा जब इसके अंदर आप डालेंगे ना। और उसके बाद आप इसे लगातार चलाते रहें। केसर जब दूध में मिक्स होगा उससे बहुत अच्छा फ्लेवर भी आएगा और साथ में कलर भी आएगा। ये देखिए, और इसको तकरीबन चार से पाँच मिनट आपको इसे खौलाना है और लगातार चलाते रहना है। इतनी देर में ये चावल तकरीबन पक जाएगा। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल कलर आने लगा है। और अब इस स्टेज पे मैं इसमें 50 ग्राम मावा मिला रही हूँ। अगर आपके पास मावा नहीं है तो मिल्क पाउडर भी मिला सकते हैं, या ये दोनों चीज़ें भी नहीं हैं तो आप आप स्किप कर सकते हैं। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ चीनी। चीनी मैंने तीन चम्मच डाला है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद आपको लगातार इसे मिलाना है क्योंकि चीनी के बाद जो kheer होता है ना, नीचे तले पे पकड़ने की संभावना उसकी बढ़ जाती है और आपकी पूरी मेहनत और पैसे चले जाएंगे। इसलिए इसको लगातार चलाना ज़रूरी है, खासकर चीनी डालने के बाद। इसके बाद जो मैंने अभी मखाने का पेस्ट बनाया है ना, वो डालेंगे इसके अंदर। ये देखिए काफ़ी थिक हमारा मखाना काजू का पेस्ट है, इसके अंदर डालेंगे, उसे दबा दबा करके मिक्स कर देंगे इस kheer के अंदर। अगर आप नहीं चाहते कि इतनी मेहनत करना तो आप मखाने और काजू को जब पीस रहे थे उसी वक्त थोड़ा ज़्यादा दूध या पानी डाल के उसका रनी पेस्ट बना लें तो ईजिली इसके अंदर मिक्स हो जाएगा। अच्छा लग रहा हो वीडियो तो सब्सक्राइब करना Nalini's Kitchen ना भूलें। प्लीज़ शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ। अब इसे और गाढ़ा नहीं करेंगे, गैस को बंद करेंगे क्योंकि ठंडे होने के बाद भी ये गाढ़ा होगा। अब इसमें फ्लेवर के लिए डालेंगे इलायची पाउडर। वन टीस्पून मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ।
और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें। इलायची पाउडर डालने के बाद बहुत देर नहीं पकाइए और चाहे तो इसको आप ढक के रख दें दो से तीन मिनट के लिए, तो इसका फ्लेवर पूरी kheer में अच्छे से मिक्स हो जाता है। लुक एट this, ये अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो चुका है और आएगी अब इसके सर्विंग की बारी। तो आप किसी मिट्टी के हांडी में या चीनी मिट्टी की हांडी में इसे सर्व करें, रखें। इसे ठंडा गर्म दोनों तरीके से आप खा सकते हैं। लुक एट this, क्या गाढ़ी kheer बनी है, जबकि ये अभी ठंडा नहीं हुआ है। जब ये ठंडा होगा ना तो और भी गाढ़ा बनेगा। हमारी Kesariya kheer जो बहुत ही थिक गाढ़ी जायकेदार है, ये देखिए बनके रेडी हो गई है। इसके ऊपर आप केसर के कुछ थ्रेड इस तरीके से डाल दें, चाहे तो फ्रिज में रखें और या तो गर्मा गर्म यूं ही सर्व करें। मेरा एक और स्टाइल है सर्व करने का, जब मैं पार्टी वगैरह में डिज़र्ट सर्व करती हूँ ना, ये वाला मतलब Kesariya kheer, तो मैं कुल्हड़ में, मिट्टी का कुल्हड़ जो आता है उसमें सर्व करती हूँ। और इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और थोड़ी पिस्ता, जिसमें आलमंड और पिस्ता है, साथ में ऊपर से केसर के भी कुछ थ्रेड डाल दूँगी। तो जब हरा और ये बादाम और ये केसर दिखेगा तो कितना सुंदर लगेगा। तो जायका के साथ देखने में अगर ये सुंदर है तो फिर खाने में तो मज़ा ही आ जाने वाला है। मैं इसे चली अपनी माँ को भोग लगा।